नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ONLINE Adda for Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बड़ी अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है खुशखबरी को लेकर सीएम योगी के माध्यम से दिए गए आदेश के बारे में। अगर बात की जाए तेरह हज़ार पदों पर नई भर्ती के विज्ञापन के बारे में, जिसकी जानकारी यहाँ से देखने के लिए मिल रही है। इसके अलावा अगर बात की जाए नई LT GRADE शिक्षक भर्ती के साथ ही अगर बात की जाए टीजीटी पीजीटी शिक्षक भर्ती को लेकर और पीईटी की कट ऑफ के बारे में, तो एक एक करके सारी जानकारी हम कवर करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आप सभी को online Adda for Study channel के माध्यम से मिलने वाली उन तमाम सटीक जानकारियों के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर जब से योगी सरकार बनी है, उनके माध्यम से आगामी सौ दिनों के टारगेट यहाँ से विभाग को दिए जा रहे हैं। हालांकि आप सभी ने देखा होगा कि अलग-अलग विभागों के अंदर अलग-अलग भर्तियों के बारे में जानकारियाँ दी गई हैं, लेकिन छात्र कहीं ना कहीं सरकार से उम्मीद लगा करके बैठे थे कि जैसे ही सरकार की यहाँ से कहीं ना कहीं जो चुनाव के अंदर जीत होगी, उसके बाद में यहाँ से शिक्षक भर्तियों को लेकर जो रास्ते हैं वो खुल जाएंगे। लेकिन अगर बात की जाए समाचार पत्रों के माध्यम से, एक और जानकारी निकल कर आ रही है। असल में दो जानकारियाँ जिनको मैं आपको एक एक करके देना चाहूँगा। सबसे पहले दोस्तों, यहाँ से आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि सीएम योगी आदित्यनाथ के माध्यम से रिक्त पदों को प्राथमिकता के आधार पर भर्ती किए जाने को लेकर जो निर्देश हैं वो दिए गए हैं। हाल ही में आप सभी को मैंने जानकारी भी दी थी, कल के समाचार पत्रों में आप सभी ने देखा था, जहां पे छत्तीस हजार भर्ती का जिक्र किया गया था। अब जब छत्तीस हजार का जिक्र किया गया था उस समय ही मैंने आप सभी को जानकारी दी थी कि शिक्षा विभाग समेत अगर बात की जाए यूपीपीएससी और यूपीएसएससी से आने वाली भर्तियों को लेकर आदेश दिए गए हैं। हालांकि अभ्यर्थी आदेशों को लेकर ज़्यादा खुश नहीं हो रहे हैं आज की तारीख में। उसकी वजह यह भी है क्योंकि तीन साल चार साल हो चुके हैं भर्तियों का इंतजार करते हुए। लेकिन मामला क्या है वो आपको यहाँ से देखने के लिए मिलेगा। प्रदेश की अगर बात की राजकीय और सहायता प्राप्त विद्यालयों के अंदर महाविद्यालयों के शिक्षकों के लगभग तेरह हजार से ज़्यादा जो पद हैं भरे जाएंगे। सीएम योगी के माध्यम से रिक्त पदों को भरने को लेकर प्राथमिकता के आधार पर चयन की कार्रवाई शुरू करने को लेकर जो निर्देश है वो दिए गए हैं। सीएम ने मुख्य सचिव को सभी आयोगों को सौ दिनों के लक्ष्य के अनुरूप भर्ती की रिपोर्ट मांगी है। इसमें बेरोजगार युवाओं की उम्मीद जगी है। खासतौर से अगर बात की जाए राजकीय और सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों के अंदर, इसके अलावा महाविद्यालयों में शिक्षक बनने की आस रखने वाले युवाओं के लिए। नीचे आपको देखने के लिए मिलेगा कि कॉलेज में कुछ पदों की अगर बात की जाए, एक दशक से भर्तियां देखने के लिए नहीं मिली है। उदाहरण के तौर पर अगर बात की जाए पुस्तकालय अध्यक्ष को लेकर, या फिर अगर बात की जाए विद्यालयों के अंदर प्रधानाचार्य की भर्ती के बारे में। यहाँ पे आप सभी के सामने एक नज़र देखने के लिए मिलती है भर्तियों के अंदर खाली पदों को लेकर। अगर बात की जाए रिक्त पदों के बारे में तो यहाँ से देखने के लिए मिलेगा कि पाँच हज़ार एक सौ तिरासी जो पद है वो टीजीटी पीजीटी के खाली हैं। यहाँ पे आप सभी के टीजीटी पीजीटी के सत्ताईस हज़ार के बारे में मैं आपको आगे जानकारी दूंगा, पहले आप इसको देखें।
नीचे लिखा है कि प्रधानाचार्यों के भी लगभग 2000 के आसपास पदों का अधियाचन आ चुका है। 3200 से ज़्यादा यहाँ पे बात की जा रही है राजकीय विद्यालयों के अंदर LT GRADE को लेकर। LT GRADE के यहाँ पे 3200 का अधियाचन पहले से आ चुका है, जिसकी जानकारी आपको पहले भी दी गई है। लेकिन इसका विज्ञापन न आने की वजह क्या है वो आप जानते हैं कि समकक्ष योग्यता के चलते यहाँ से अभी तक इसका कोई भी निस्तारण नहीं हुआ था। नीचे आप सभी के सामने देखने के लिए मिलेगा, अगर बात की जाए 1500 से ज़्यादा इंटर कॉलेजों के अंदर प्रवक्ता के पद भी यहाँ से खाली हैं। इसके साथ ही अगर बात की जाए 106 पद यहाँ से लेक्चर लाइब्रेरी के अंदर भी खाली देखने के लिए मिलेंगे। तीन सौ अड़सठ जो पद आपको देखने के लिए मिलते हैं वो असिस्टेंट प्रोफेसर के हैं। इसके अलावा 918 असिस्टेंट प्रोफेसर के। टोटल अगर इनका निकाल करके देखा जाए तो तेरह हज़ार दो सौ तेरह से समथिंग है। लेकिन क्या ये सिर्फ इतने ही पद होंगे? क्या ये यहाँ पे लिखा हुआ है कि तेरह हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती आएगी? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उसकी खास वजह मैं आप सभी को बता दूं, जैसा कि आपको यहाँ से देखने के लिए मिलेगा। अगर हम बात करें टोटल पदों के बारे में तो यहाँ पे आप सभी के सामने जानकारी देखने के लिए मिल जाती है कि शिक्षकों के लगभग अगर बात की जाए तेरह हज़ार से ज़्यादा शिक्षकों भर्ती का जो इंतजार है वो कहीं ना कहीं छात्रों के माध्यम से किया जा रहा है। लेकिन अगर जब बात आती है टीजीटी पीजीटी के अंदर जो पदों की संख्या है उसके अंदर आपको और भी ज़्यादा बढ़ोतरी देखने के लिए मिलेगी। शिक्षकों के खाली पदों की संख्या में अभी और बढ़ोतरी आपको देखने के लिए मिलेगी। हजारों पद रिक्त होने के बावजूद संबंधित भर्ती संस्थाओं के माध्यम से उनका जो अधियाचन है वो नहीं भेजा गया है। प्रतियोगी छात्रों का दावा है कि अगर बात की जाए 2018 के बाद में LT GRADE शिक्षक भर्ती में रिक्त रह गए पद, इसके अलावा नई भर्ती में शामिल नहीं किया जाएगा। वहीं अगर बात किया किया गया है, लेकिन अगर बात की जाए चयन बोर्ड के अंदर फिर से पोर्टल खोलकर अधियाचन मांगे जाएं तो यहाँ पे टीजीटी पीजीटी के तकरीबन सत्ताईस हज़ार पद अगर पोर्टल दोबारा खोलकर अधियाचन मांगा जाता है तो टीजीटी पीजीटी की भी यहाँ से जो पद हैं बढ़ेंगे। यहाँ पे आपके सामने दोनों ही जानकारी लिखी हुई जिनको मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि टीजीटी पीजीटी के अंदर भले ही पाँच हज़ार पदों का अधियाचन आया है या फिर टीजीटी पीजीटी के अलावा LT GRADE के अंदर तीन हज़ार पदों का अधियाचन आया है, लेकिन ये अंतिम अधियाचन नहीं है। अगर इनके अंदर सही तरीके से अधियाचन मांगे जाएं तो LT GRADE के अंदर लगभग 9000 पद हो सकते हैं और टीजीटी पीजीटी के अंदर भी पदों की संख्या बढ़ सकती है। हालांकि सत्ताईस हज़ार होंगे कि नहीं इसको लेकर अभी कुछ कह पाना संभव नहीं है, क्योंकि यहाँ पे लिखा तो हुआ है, लेकिन आप सभी जानते हैं कि सत्ताईस हज़ार को लेकर छात्रों ने पहले भी बहुत सारी मांग की थी, लेकिन मांग पूरी नहीं हो सकी थी। अब यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा उच्च माध्यमिक, इसके अलावा अगर बात की जाए राजकीय विद्यालयों के अंदर तेरह हज़ार से ज़्यादा जो पद है वो खाली पड़े हुए हैं। सभी भर्ती संस्थाओं को इन पदों का अधियाचन मिल चुका है, लेकिन किसी भर्ती का जो विज्ञापन है वो अभी तक जारी नहीं हुआ है। प्रतियोगी छात्रों के माध्यम से विज्ञापन का इंतजार किया जा रहा है। उन्होंने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर मांग की है कि सभी रिक्त पदों को सौ दिनों के अंदर भरा जाए। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के प्रदेश की अगर बात की शासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों के अंदर टीजीटी पीजीटी के लगभग पाँच हज़ार तीन पचास जो पद हैं वो खाली पड़े हुए हैं, जिनका अधियाचन यहाँ पहले ही यहाँ पे चयन बोर्ड के पास आ चुका है। वहीं प्रधानाचार्य के पदों की बात की तो उन्नीस सौ अड़तीस पद हैं, जिसकी जानकारी मैंने आप सभी को पहले से दे दी। और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भी यहाँ पे जब बात आती है, मतलब कि LT GRADE को लेकर, तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा कि तीन हज़ार से ज़्यादा पदों का अधियाचन मिल चुका है, लेकिन यहाँ पे भर्ती शुरू नहीं हो पा रही है। विज्ञापन जल्द से जल्द जारी किया जाए। यहाँ पे आप सभी के सामने देखने के लिए मिल भी जाएगा कि अर्हता स्पष्ट करने को लेकर जो विवाद है वो लटका हुआ है, और जब तक अर्हता स्पष्ट नहीं हो जाती है यहाँ से नई भर्ती के विज्ञापन को लेकर थोड़ा सा इंतजार करना पड़ रहा है। यही वजह है कि ना तो अभी तक LT GRADE शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ है और कब तक जारी किया जाएगा इसको लेकर भी यहाँ से इंतजार है। लेकिन इसी बीच अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि LT GRADE को लेकर और टीजीटी पीजीटी को लेकर तो उम्मीद की किरण यहाँ पे देखने के लिए मिल रही है, क्योंकि सीएम के माध्यम से दोनों ही आयोगों के साथ में बैठक करके दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। उसी के आधार पर समाचार पत्रों में लिखा है अगर भर्ती आती तो एक खुशखबरी होगी। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए उत्तर प्रदेश की नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर, जिसका इंतजार लगातार अभ्यर्थी कर रहे हैं। कल की वीडियो के माध्यम से ही मैंने आप सभी को जानकारी दी थी कि नई शिक्षक भर्ती के बारे में योगी सरकार के बेसिक शिक्षा मंत्री जी के माध्यम से जिस प्रकार बयानबाजी की जा रही है, वो अपनी हर बयान के अंदर इस बात को दोहराते हैं कि प्रदेश के अंदर अभी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर कोई विचार नहीं है। यहाँ से दो बातें पूरे तरीके से क्लियर कर देते हैं कि आगामी समय के अंदर शिक्षक भर्ती कब आएगी, इसके बारे में सरकार के पास भी कोई निर्धारित समय सीमा नहीं है, और अगर ऐसा होता है तो इसका नुकसान सीधे बीएड और बीटीसी करने वाले छात्रों को होगा। जिस प्रकार चुनाव से पहले आप सभी ने एकजुटता दिखाई थी ट्विटर वार करने के साथ ही, आपको वो दोबारा से करने की आवश्यकता है, क्योंकि कल बहुत सारे अभ्यर्थी कमेंट करके पूछ रहे थे कि सर ट्विटर वार करने से क्या होगा। देखो, ट्विटर वार हो या फिर धरना प्रदर्शन होता तो सबसे है। ट्विटर में बेनिफिट ये देखने के लिए मिलता है कि सरकार तक सीधी जो आवाज़ें पहुँच जाती है, ट्विटर के जरिए हर एक अधिकारी तक बात पहुँच जाती है। मान लीजिए कई बार आपका धरना प्रदर्शन देखने के लिए मिला था नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए, लेकिन जब जब आपने नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए धरना प्रदर्शन दिया तो कभी समाचार पत्रों के अंदर उस धरना प्रदर्शन को अड़सठ हज़ार से जोड़ दिया गया, तो कभी उनहत्तर हज़ार के मुद्दों से जोड़ दिया गया। इसकी वजह आप जानते हैं, इसकी वजह होती या तो जो अधिकारी हमारे होते हैं वो शासन तक झूठ फैला देते हैं या फिर मीडिया के माध्यम से झूठ फैला दिया जाता है। लेकिन जब आप ट्विटर पर एकजुट होकर सतानवे हज़ार, इक्यावन हज़ार जो भी शिक्षक भर्ती को लेकर यहाँ से मुहिम चलाई जा रही है उसकी मांग करते हैं, तो अधिकारियों के साथ साथ अगर बात की जाए डिप्टी सीएम और मुख्यमंत्री तक भी ये मामला पहुंचता है। हालांकि वो कहीं ना कहीं इस पर खुलकर नहीं बोलते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो यहाँ से इस मांग को नहीं पहचान पा रहे हैं। तो ट्विटर पर ट्वीट करने के बेनिफिट बहुत सारे होते हैं, लेकिन आप सभी को एकजुट होकर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए विज्ञापन के लिए ट्वीट करने होंगे। ट्विटर आप सभी के सामने यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। इस हैशटैग का आप सभी को इस्तेमाल करना है, प्राथमिक शिक्षक भर्ती दो सतानवे हज़ार, क्योंकि सरकार के माध्यम से कहा गया था कि इक्यावन हज़ार पद खाली है, सत्तर हज़ार नई भर्ती करेंगे। इसके अलावा सत्तर लाख से ज़्यादा जो प्रवेश हैं वो भी बढ़े हैं, रिटायरमेंट भी लगातार देखने के लिए मिल रहे हैं। दो हज़ार से नई भर्ती भी नहीं आ रही है। यही बात है कि छात्र यहाँ से सतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती की मांग कर रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जोड़ने का प्रयास किया करें, क्योंकि जब हम यहाँ पर कुछ भी नहीं करें तो वो कहावत तो आप सभी जानते हैं कि something is better than nothing, तो आपको कुछ ना कुछ करने की यहाँ पे आवश्यकता है। इसी के साथ अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है पीईटी लेखपाल को लेकर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि पीईटी की कट ऑफ को लेकर विवाद हो चुका है और ये विवाद अब न्यायालय के अंदर जा चुका है। पीईटी की कट ऑफ के अंदर बदलाव किए जाने की तीन मांगे हैं। पहली मांग ये कि पीईटी के नोटिफिकेशन के अंदर कोई जानकारी नहीं दी गई थी। जब विज्ञापन स्पष्ट नहीं होता है तो भर्तियां लटक जाती हैं। अब क्या होगा वो तो कोर्ट डिसाइड करेगा। दूसरी सबसे बड़ी मांग यह है कि यहाँ पे पीएच कैटेगरी वाले छात्रों के आरक्षण के बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई। तीसरी मांग यह है कि कट ऑफ के अंदर अनियमितताएं देखने के लिए मिल रही हैं। मान लीजिए कि आगामी समय के अंदर किसी और भर्ती का विज्ञापन जारी होता है, वहाँ पे सिर्फ 400-500 पद रहते हैं, 100 पद रहते हैं या 200 पद रहते हैं और यूपीपीएससी और यूपीएसएससी से पदों की संख्या 400-500 हज़ार के आसपास ही देखने के लिए मिलती है। ये तो कभी-कभी होता है कि 8,000 4,000 पदों पर भर्ती आ जाए। जब इतनी बड़ी संख्या के अंदर भर्तियां आपके सामने नहीं आती और कट ऑफ आप सभी का पंद्रह गुना या बीस गुना के आधार पर लिया जाएगा, तो एक बात पूरे तरीके से तय है कि 90 से लेकर पचानवे परसेंटाइल वाले अभ्यर्थियों के मन में भी खलबली रहेगी, वो भी आगामी भर्तियों बैठेंगे कि नहीं ये भी निश्चित नहीं है। इन्हीं तमाम चीज़ों को ध्यान में रखते हुए लेखपाल भर्ती के अंदर चार से ज़्यादा जो स्टे याचिकाएं वो दाखिल कर दी गई हैं, जहां पर छात्रों की तरफ से मांग की गई है कि लेखपाल भर्ती को स्टे कर दिया जाए और जब तक यहाँ से कोर्ट के माध्यम से कोई अंतिम फैसला नहीं आता तब तक लेखपाल भर्ती को आगे न बढ़ाया जाए। अभी इन मुद्दों पर सुनवाई होना बाकी है। उम्मीदें ज़्यादा हैं कि एक हफ्ते के अंदर किसी न किसी याचिका पर आपको सुनवाई देखने के लिए मिल जाएगी। अभी कोई भी याचिका यहाँ पर लिस्टेड नहीं हुई है सुनवाई के लिए, लेकिन अधिवक्ताओं का कहना है कि जल्द याचिका को लिस्टेड करके सुनवाई करने का प्रयास होगा। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।